हेलो एंड वेलकम टू अंग्रेजी की पार्षाला और हम आज कर रहे हैं NCRT क्लास आठमी का इंगलिस का जो हम सैकेंड चैक्टर कर रहे थे सुनामी उसका सैकेंड पार्ट स्टार्ट करेंगे सुनामी में आपने देखा पहले पार्ट में कि किस परकार से बहुत बड़ी बड़ी विशालकाय लहरों की काण लोगों का जीवन एस्त व्यस्त हो गया और उन्हें जान लुटानी पड़ी लेकिन केवल थोड़ी से ध्यान रखकर ही इस छोटी सी लड़की ने बहुत से लोगों की जान बचाई भी है तो आईए देखते हैं क्या होता है तेली स्मित, a British School girl, was able to save many lives when the tsunami struck Phuket Beach in Thailand थाइलेंड में ही Phuket Beach नाम कोई स्थान था वहाँ कोई England से British School की कोई गरल थी नाम था तेली स्मित उसने बहुत से लोगों की जान बचाई though she has won a number of awards बहुत सारे उसे इसके लिए इनाम भी मिले her parents have not allowed their daughter to be interviewed on television and made into a heroine लेकिन टीवी पर interview उन्हें नहीं लेने दिया कि कहीं उनकी बेटी की पढ़ाई खराब ना हो जाए उसे heroine ना बना दिया जाए why do you think they took that decision यह इसा decision क्यों लिया होगा पाठ पढ़ेंगे और हम देखेंगे ऐसा decision क्यों लिया उन्होंने now here is a story from Thailand एक कहानी पढ़ते हैं Thailand से जैसा कि हमने नाम लिया था Tilly Smith उनकी पूरी family from South East England अब जो England है उसका North South East और West N E W S News आपने पढ़ी होगी जिसमें चारों दिसाओं अग्यान होता है तो इन्होंने का South East लगबग इंगलेंड के दक्षीनी हिस्से में अगर आपने वर्ल्ड का मैप देखा है तो भारत की तरफ भी यही डिरेक्शन इसके आती है वहां की बात है celebrating Christmas at a beach resort in Southern Thailand Christmas की छुटियां मनाने के लिए Christmas का त्योहार मनाने के लिए Thailand आई वे थे Tilly Smith was a 10-year-old school girl age केवल 10 साल her sister was 7 years और उसकी छोटी बहन 7 साल की their parents were Penny and Colin Smith पीता का नाम Penny Smith मा का नाम Colleen Smith और उसका नाम Tally Smith छोटी बहन का नाम भी दिया नहीं है It was 26 December 2004 अब Christmas मना रहे थे 25 December की Christmas होती है मना चुके थे Next Day जिसको Boxing Day के नाम से भी जाना जाता है और Boxing कौन सा? Christmas पर जो Gift Box में डाल कर बाटे जाते हैं तो वो Packing करने वाले जितने करमचारी होते हैं उनके लिए छुटी होती है जैसे दिवाली के अगले दिन हमारे भारत में विशव करमा दिवस मनाया जाता है सभी काम करने वाले लोगों को छुटी दी जाती है सुमात्रा एक देश है उसके उत्तर देशा में एक भुकम पाया था अर्थक्वेक अर्थ मैंने भुक्वेक मिन्स कापी थी जमीन कापने से जो भुकम पाया था वो उन्होंने देखा था morning, सुभे सुभे, the water was swelling and kept coming in और पृत्वी हिलने से जो पानी था वो भी स्वेल कर रहा था मानों फूल रहा हो और अंदर आ रहा हो penny smith remembered, याद करते हैं, कौन? penny smith the beach was getting smaller और पानी जो है समूंदर के टट की तरफ आगे बढ़ रहा था और जो किनारा था, beach means किनारा वो छोटा होता जा रहा था and smaller और छोटा होता जा रहा था I did not know what was happening, किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है, next page पर चलते हैं but, तीली smith sensed that something was wrong, अब यह जो तीली smith जो लड़की थी उसने देख लिया कि कुछ गल्थ है Her mind kept going back to a geography lesson, उसे अपनी class का एक part ही आदा रहा था, जो उन्होंने भूगोल में पढ़ा था She had taken in England, और पढ़ा कहां था, England में, काम कहां आया, Thailand में तो देखे, पढ़ी हुई चीजें कभी ना कभी जीवन में काम जरूरा थे Just two weeks before sea flew out to Thailand with her family, और ये केवल दो सबता पहले ही पार्थ उन्होंने पढ़ा था Till he saw the sea slowly rise, धीरे धीरे समूंदर की जो लहरें थी, उनका पानी उपर उठता है And start to form, दीरे दीरे उसमें जाग बनने लगते हैं, बबल, बुलबुले बनते हैं And form whirlpools, whirlpool होता है, जिसे वाशिंग मशीन में पानी गोल गोल गूमता है इस परकार से पानी में विभिन सनरचनाएं बनने लग जाती है She remembered that she had seen this in class in a video of a tsunami यही तो उसने वीडियो में देखा था, लेकिन यह वीडियो तो सुनामी का था क्या Thailand में भी सुनामी लहरे आ रही है That had hit the Hawaii island Hawaii island है अमेरिका के पास in 1946 में आया था सुनामी अब दुबारा से आ रहा है Her geography teacher had shown her class the video And told them that tsunamis can be caused by earthquakes यह जो सुनामी है यह भुकंप से ही पैदा होते है Volcanoes जब जवाला मुखी है उससे पैदा हो जाते है Landslides जब पिर्थवी के अंदर जमीन सरकती है एक पलेट दूसरी पलेट जब आपस में टकराती है एक दूसरे के ऊपर चली जाती है तो उससे कमपन भी आता है और सुनामी भी आती है Tillis started to scream at her family to get off the beach पूरे परिवार को आवाज लगाती है कि समुन्दर के बीच से किनारे से दूर भाग लो She talked about an earthquake under the sea उसने कहा समंदर के नीचे एक भुकम पाया है She got more and more hysterical वो और ज़्यादा hysterical होती जाती है देखें hysterical है When you are hysterical you shout, laugh and cry in a wild excited way बहुत जोर से excited होकर तेज अवाज में आप चिलियां लगाते हो Said her mother Penny उसकी मा जो है Penny वो बताती है कि ऐसे लगा कि हमारी बेटी बिल्कुल पागल होई है हो भी क्यों ना उसने अपने भोल के लेसन में देखा था सुनामी कितना खतरनाक होता है उसी तरह के लहरें अब थाइलेंड में थी उनका जीवन मानों मृत्यू के करीब पहुंच रहा हो लेकिन ऐसा नहीं होता पैनी के थोड़े से समझ बूज के कारण ना के विल पैनी का परिवार बलके पैनी उनकी मदर है और पूरा परिवार इससे बच जाता है I did not know what a सुनामी वाज पैनी को तो पता है इंदा सुनामी है क्या बताया किसने टैली ने उसकी डॉटर but seeing my daughter so frightened I thought something serious must be going on लेकिन मुझे ये पता था कि कुछ ना कुछ serious होने जा रहा है Tillie's parents took her and her sister away from the beach अब दोनों बहनों को वहाँ से दूर ले जाते हैं to the swimming pool at a hotel a number of other tourists also left the beach with them ये जो दूसरे tourists थे दूसरे परियाटक थे वो भी उनके साथ ही beach को छोड़ देते हैं उनकी जान भी बच जाती है then it was as if the entire sea had come out after them उसके बाद ऐसे लगा मानपूरा का पूरा समंदर उनके पीछे दोड रहा है I was screaming run भागो भागो the family took refuse in the third floor of the hotel hotel में तीसरी मंजिल पर जाकर के वो लोग रुकते हैं refuse लेते हैं आराम करते हैं the building withstood the surge of three tsunami waves एक दो और तीन सुनामी की लहरें building से टकराती हैं साज जोता है force पूरी जोर के साथ momentum पूरी शक्ति के साथ if they had stayed on the beach they would not have been alive beach पर होते तो वो जिंदा नहीं बचते the smiths later met other tourists who had lost entire families उनको बाद में ऐसे लोग भी मिले जिनका पूरा का पूरा परिवार समंदर की लहरों में डूब गया था thanks to tilly and her geography lesson ना केवल tilly बलके उस भूगोल के पाठ जिसकी वीडियो टीचर ने दिखाई थी उन सब के कारण बहुत से लोगों की जान बचती है they had been forewarned fore means पहले ही warning दे दी थी tilly ने और उनकी जान बच जाती है tilly went back to her school in England and told her classmates her terrifying tale अपने कक्षा के बच्चों को अपनी कहानी जो डर भरी थी terrifying means डर से भरी हुई कहानी उन सब बच्चों के साथ सांचा करती है आईए कुछ comprehension के questions देखते हैं why did tilly family come to Thailand चुटी या मनाने आई थी चुटी भी की सीज़गी Christmas day की what were the warning signs that both tilly and her mother saw क्या थे warning signs पानी की लहरें ऊपर उठ रही थी पानी में whirlpool हो रहे थे do you think tilly's mother was alarmed by them tilly की मा नहीं उसे सुनामी के बारे में कुछ नहीं पता था where had tilly seen the sea behaving in the same strange fashion ऐसे ही कहां देखा था उसने उसने एक वीडियो में देखा था वीडियो कहां थी वीडियो थी कलास में और कलास में क्या था जियोग्राफी का एक लेसन था तो हम कह सकते हैं tilly had tilly had seen the sea behaving in the same strange fashion in a video of geography lesson द्वीब का नाम था हवाई और ये 1946 की बात थी where did the smith family and the others smith की family भी है, others भी है on the beach go to escape बचने के लिए कहां जाते हैं वो जाते हैं एक hotel, hotel की भी तीसरी manjil पर जा कर रुखते हैं how do you think her geography teacher felt when he heard about what tilly had done in Phuket teacher must be happy, बहुत खुश हुई होगी और साथ में proud भी उसे बहुत गर्व हुआ होगा कि उसकी student ने कितने लोगों की जान बचाई है third passage करेंगे हम third कहानी में आज के लिए बस इतना ही thank you, thank you very much